हलो दोस्तों वेलकम तो माई यूटूब चैनल टेकनिकल फरमाई दोस्तों क्या आप लोगों का भी जो मुबाइल का डाटा है वह उटोमेटिकली खतम हो जाता है डेली बिना आपके यूज़ किये चाहिए वह एक जीपी हो चाहिए वह देड़ जीपी हो पर दे आप लोग यूज़ नहीं करते उसके बाद में भी आपका डाटा है और आप लोग भी इसके बार में सोचते होंगे तो आज मैं आपको बताऊंगा कुछ एसी सेटिंग्स आपके मुबाइल की जो आप लोग अगर जान लेंगे तो आपका डाटा है वह खतम नहीं होगा और आप लिंग में आपको डिसकेप्शन में दे दूहां वह आप लोग जरूर देख लेना उससे आपको काफी ज़्यादा हैल्थ मिलेगी साथ ही इस्टागराम और टेलिग्राम पर भी फोलो में लेना लिंक में डिसकिप्शन में दे दूआ तो चलिए वीडियो को शूरू करते ह दोस्तों यह जो ट्रिक है बहुत ही इसी ट्रिक है कोई भी बच्चा ुसको कर सकता है तो यहाँ पर आप लोगों को अपने फोन की जो सेटिंग्स होती है वह वो ओपन कर ले Cabinetwow सेटिंग्स का उप्शνर आप लोगों को आपके फोन के उपर की तरफ बार के वहां पर भी मिल सकता है या फिर आपको अपने फोन के अंदर चेक कर लेना है वहां पर अंदर की तरफ जो आइकन्स वगरा होते हैं वहां पर भी सेटिंग का ओप्शन देखने को मिल जाएगा जब आप लोग अपनी सेटिंग को ओपन कर लेंगे तो यहां पर एक आपको दिये ज कर दे हैं याँ पर काफी सारे उसमें आपको डियाता ता चीक है तो आप लोग देख भारें यहां पर सेटिंड ओंदर डाटा यूज उ जाओप्शन है जिससके मैंने क्लिक किया हूआ इस पे आपको क्लिक कर देना है और यहां पर आने के बाद में आप लोग अपना जो है वो सिम वन में यूज़ करते हैं यह दोनों में आप लोग कर सकते हैं अगर आप लोग सिम वन के अंदर आपका जो डाटा है वो यूज़ करते हैं तो यहां पर आप लोगों को एक आप्शन दिया जाता है देगे सिम वन का जो उपर वाला है इस नीचे वाला जो है वो सिम तू का है, ठीक है. तो यहां पे आप लोग देक। पाएंगे उपर की तरफ मुबाईल डाटा यूजइज तो आपको मुबाईल डाटा examined सीम है जिसमें मेरा सीम आई मीन जो मेरा डाटा है, number एक में चल रहा है तो यहां पर मोबाईल डाटा daw उसेज पर आपको क्लिक करना होगा अपने फोन में जाकर के यहां पे तोड़ सा लोडिंग लेगा जो भी आपकी एप्स होगी वो सारी सारी यहां पे वो ओपन कर देगा ठीक है तो यहां पे हमें पता चल जाता है कि हमारे जो बैक ग्राउंड के अंदर जो डाटा है वो कौन सी एप ज्यादा तो यूज करती है ठीकेशन तो आपको जो भी इन अप्लिकेशन मैं अप्लिकेशन लगें जैसे कि यहां पे यह फेश्बूक है इसको बैक ग्राउंड में चाहता हो बन करना तो इसपर इस पे आपको क्लिक करना है और यहां पे एक option लिखा हुआ अलाव बैकग्राउंड uses तो इसे आपको off कर देना ठीक है इस तरीके से आप लोग same to same जैसे YouTube आप लोग चाहते हैं डाटा यूज ना हो तो इसे भी ओफ कर देना है इस तरीके से आपको सभी को choose कर लेना जिस भी application में आप लोग चाहते हैं background में data use ना करना तो उस application को आपको click कर करके यह same to same features को आपको बन कर देना है अलाव बेक ग्राउंड डाटा यूज तो बेक ग्राउंड का डाटा अगर आप लोग इस तरीके से switch off कर देंगे तो आपका जो डाटा है वो काफी जाता बचने लग जाएगा और आप लोग easily जितना चाहें उतना यूज कर पाएंगे अपने डाटा को और आपको काफी जाता benefit मिलेगा वैल दोस्तों कर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना साथ में अपने दोस्तों के शेर कर देना फिर मिलते एक नई वीडियो में तब तक के लिए जाहिए